आज बनाएंगे malai kulfi, वो भी एक ब्रेड की स्लाइस से। ज़रा इसका टेक्सचर देखिए, ये इतनी सॉफ्ट, मलाईदार, मुंह में घुल जाने वाली आज हम कुल्फ़ी बनाएंगे। बेस्ट बात यह है कि इस कुल्फ़ी में हमने कोई भी स्टेबलाइज़र या इमल्सीफायर नहीं मिलाया है। ये कुल्फ़ी का टेस्ट सेम टू सेम बिल्कुल Rajwadi kulfi के जैसे ही होता है और इसे बनाना चुटकियों का काम है। बस आपको सही टेक्निक पता होनी चाहिए। और एक बात यह है कि इस कुल्फ़ी की रेसिपी में हमने milk powder या कॉर्नफ्लावर नहीं मिलाएंगे, तभी इसका टेक्सचर तो आप देख ही सकते हो। वीडियो एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपके कोई टिप्स मिस ना हो। रेसिपी देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। पहले लेंगे हम कुछ अपने पसंद के ड्राई फ्रूट्स और इन्हें बारीक कद्दूकस कर लेंगे। यहाँ मैंने बादाम, पिस्ता और काजू लिए हैं। आप सिर्फ एक ही ड्राई फ्रूट ले सकते हो। अगर आपके पास ये ड्राई फ्रूट कटर ना हो तो सिंपल कद्दूकस करके ले ले। ये देखिए, ये हो गया है। अब इसे साइड में रख देंगे और एक मोटे तेले की कढ़ाई में हम लेंगे भैंस का एक लीटर दूध। आप गाय का भी फुल क्रीम दूध ले सकते हो, पर रिजल्ट भैंस के दूध के साथ ही बेस्ट आएगा। अब इस दूध को मध्यम आंच पर उबालकर आधा रह जाने तक रिड्यूस कर लेना है। जब दूध होने ही वाला होगा तब हम लेंगे एक ब्रेड की स्लाइस। एक लीटर दूध के लिए एक स्लाइस काफ़ी होंगी। ब्रेड स्लाइस की साइड्स हटाकर थोड़ा गर्म दूध इसमें मिला लेना है। इससे होगा ये कि ये एकदम सॉफ्ट और मशी बन जाएगी। बस ध्यान रहे कि स्लाइस की पाउडर बनाकर ना लें, क्योंकि आगे की प्रोसेस में ब्रेड के दाने रह जाते हैं, जो कई बार हम जब मार्केट वाली कुल्फ़ी खाते हैं तो मलाई समझकर एंजॉय करते हैं। पाँच मिनट हो गए हैं। अब इस ब्रेड की स्लाइस को अच्छे से मैश कर लेंगे। अभी आपको लगेगा कि ब्रेड के पीसेस दिख रहे हैं, पर ऐसी टेक्निक आगे चल के इस्तेमाल करेंगे कि कुल्फ़ी एकदम सॉफ्ट और वेलवेटी हो जाएगी। तो इस स्टेज पर दूध को देखकर ये ना सोचे कि कुछ गलत स्टेप कर लिया है। दूध को ब्रेड के पेस्ट के साथ अच्छे से मिला लेना है। अब अगर आप कॉर्नफ्लावर नहीं मिलाना चाहते तो हम इस कुल्फ़ी में क्रीमी टेक्सचर लाने के लिए हमें मिलाना होगा condensed milk. और अगर आप condensed milk इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखें, इसका भी पर्याय मैंने आगे वीडियो में बताया है। यहाँ मैंने थ्री फोर्थ डब्बा भर कर condensed milk मिला लिया है। ये देखिए, ये बचा हुआ जो condensed milk है आप किसी भी स्वीट में इस्तेमाल कर सकते हो या फ्रिज में ढककर पंद्रह से बीस दिनों तक स्टोर कर कर भी रखा जा सकता है। अब इस मिक्सचर को अच्छे से मिक्स करके तीन से चार मिनट उबाल लेंगे। बस ध्यान रहे कि कढ़ाई मोटे तले की हो, वरना दूध बहुत जल्दी नीचे से जल जाता है। काफ़ी लोगों को ये बात तो पता है ही, पर कई लोग इनएक्सपीरियंस जो है ये खास टिप उनके लिए है। दूध अच्छे से गाढ़ा हो जाने के बाद इसमें मिलाएंगे फ्लेवर्स। तो पहले मिलाऊंगे केसर। हमें केसर का फ्लेवर चाहिए पर कलर नहीं, इसलिए गैस बंद करने से पहले हमें इसे मिलाना है। फिर मिलाएंगे इसमें चुटकी भर नमक। बिल्कुल भी ज़्यादा ऐड ना करें वरना कुल्फ़ी सॉल्टी बन जाएगी। और लास्ट में मिलाएंगे इसमें इलायची का पाउडर। पर एक इम्पॉर्टेंट स्टेप बाकी है जो हम मिक्सचर ठंडा होने के बाद करेंगे, तो वीडियो अभी स्किप करके ना देखें। अब इस मिक्सचर को इसी कढ़ाई में रूम टेम्परेचर में आने तक रख देंगे। आधा घंटा हो चुका है और ये मिक्सचर ठंडा होने के साथ साथ थोड़ा और गाढ़ा भी हो गया है। इस स्टेज पर अगर ऐसे ही कुल्फ़ी जमा दी तो खाते वक्त मुंह में गुठलियाँ लगेंगी। तो मलाईदार सॉफ्ट वेलवेटी टेक्सचर की कुल्फ़ी बनाने के लिए इस मिक्सचर को हम डालेंगे इस मिक्सर जार में और फिर देखना इसका वेलवेटी टेक्सचर कैसे बनता है। ये देखिए, ये हो गया है और ये कितना क्रीमी और सॉफ्ट बन गया है। ना ही इसमें कॉर्नफ्लावर की ज़रूरत पड़ती है, ना ग्लूकोज सिरप की और ना ही किसी स्टेबलाइज़र की। तो एक लीटर दूध से 500 सौ एम एल मिक्सचर बनकर तैयार है। इससे सात से आठ कुल्फ़ी आराम से बन जाती है। इस स्टेज पर इसमें मिलाएंगे हम कुछ ड्राई फ्रूट्स के स्लाइसेस। अगर पहले मिलाए होते तो मिक्सर में ये पिस जाते। तो इस स्टेज पर ड्राई फ्रूट्स मिलाकर लास्ट स्टेप कर लेंगे, वो है कुल्फ़ी को जमाना। आज मैं कुल्फ़ी मोल्ड्स में और इस प्रकार के कुल्हड़ में इन्हें सेट करूंगी। ये कुल्फ़ी का टेस्ट एकदम गजब का होता है और मार्केट में मिलती है वैसे Rajwadi kulfi के जैसा ही लगता है। जो भी इसे खाएगा विश्वास ही नहीं कर पाएगा कि ये कुल्फ़ी घर पर बनी है। अब इन कुल्फ़ी मोल्ड्स को टाइटली बंद करके इनमें आइसक्रीम स्टिक्स लगा लेंगे। ये स्टिक्स काफ़ी चौड़ी थी इसलिए मैंने इन्हें आधा आधा कट कर लिया है। इन्हें एक एक कुल्फ़ी में इस स्टेज पर ही लगा लेंगे। एक इम्पोर्टेंट बात शेयर करूंगी कि अगर आप इस रेसिपी में condensed milk की जगह पर चीनी इस्तेमाल करते हो तो दो से तीन टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर और दो से तीन टेबलस्पून milk powder दूध उबलते वक्त मिलाना ना भूलें, तभी कुल्फ़ी आपकी क्रीमी और सॉफ्ट बनेगी। अब इन कुल्हड़ को फॉइल से ढककर सात से आठ घंटे फ्रीज़र में सेट होने के लिए रख देंगे। मैंने पूरी रात फ्रीज़र में रखने के बाद इन्हें निकाल लिया है और ये देखिए कितनी बढ़िया कुल्फ़ी बनकर तैयार है। ये एकदम क्रीमी तो है ही, पर इसकी टेस्ट तो जब आप बनाओगे तभी आपको पता चल जाएगा कि कितनी अफलातून है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और अगर आज की वीडियो अच्छी लगे हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ये देखिए, बच्चे तो बच्चे, बड़े भी इस कुल्फ़ी को खाकर खुश हो जाएंगे। इस कुल्फ़ी का टेस्ट और colour same to same market में मिलती है वैसा ही आया है। गार्निश करें पिस्ता से और खूब एंजॉय करें इस रेसिपी को इस समर सीजन में। इस कुल्फ़ी का टेक्सचर भी आप देख सकते हो, ये कितनी परफेक्ट है कि कोई आइस क्रिस्टल्स इसमें बिल्कुल भी नहीं बने हैं। चलिए मिलते हैं ऐसी नई वीडियो में, तब तक इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें।